Hi everyone, I am Lalita Dhakar from Lalita's English Classes. Welcome back to my YouTube channel. मुझे धूल से एलर्जी है, उसे गर्म पानी से एलर्जी है, मेरे दोस्त को धूप से एलर्जी है। ऐसे सेंटेंस हम बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं अपने डेली रूटीन में कि हमें किसी ना किसी चीज़ से एलर्जी होती है तो हम कहते हैं कि हमें उससे एलर्जी है या उससे एलर्जी है। तो ऐसे सेंटेंस को बनाने के लिए मैं आज आपको बताऊंगी एक एडवांस स्ट्रक्चर जिसका यूज़ करके आप ऐसे ही बहुत सारे सेंटेंसेस इजीली बना सकेंगे। और इसी वीडियो के लास्ट में क्विज है जिसका आंसर अगर आप करते हैं तो आपकी English इंप्रूव होगी। तो बिना देर के आज का सेशन शुरू करते हैं। Let's get started the video. तो सबसे पहले हम स्ट्रक्चर देख लेते हैं। तो सब्जेक्ट लिखेंगे, उसके बाद हम लिखेंगे is R M में से किसी एक को, उसके बाद लिखेंगे एलर्जिक, उसके बाद लिखेंगे टू और लास्ट में हम जो भी वर्ड हिंदी में दिया होगा वो लिख देंगे। Subject is are am plus allergic plus to and other words. अब ध्यान रखिएगा कि is R M किसके साथ लगेंगे ये मैं आपको बता देती हूँ। तो सब्जेक्ट अगर सिंगुलर होगा, कम होगा तो हम इज़ का यूज़ करेंगे, अगर ज़्यादा होगा प्लूरल तो हम आर का यूज़ करेंगे। यू के साथ आर का यूज़ किया जाएगा और आई के साथ में एम का यूज़ किया जाएगा। ये अब सेंटेंस बनाते हैं इसी स्ट्रक्चर का यूज़ करके। मुझे धूप से एलर्जी है, मुझे धूप से एलर्जी है। मुझे के लिए आप आई का यूज़ करेंगे, आई के साथ एम का यूज़ करना है। I am allergic to sunlight, I am allergic to sunlight. उसे गर्म पानी से एलर्जी है तो इसे बनाएंगे he is, क्योंकि ही सिंगुलर है, कम है तो हम इज़ का यूज़ करेंगे। मैंने आपको भी पहले बताया था, he is allergic to hot water, he is allergic to hot water. मेरे भाई को बर्फ़ से एलर्जी है। My brother is, अब my brother में my brother जो है वो भी सिंगुलर है, कम है तो हम इज़ का यूज़ कर रहे हैं। My brother is allergic to ice, my brother is allergic to ice. अब हम इसी स्ट्रक्चर को नेगेटिव में यूज़ करके देखते हैं कि अगर हमें कहना हो कि मुझे धूप से एलर्जी नहीं है तो हम इसको कैसे बनाएंगे। तो बहुत ईजी है, हमने स्ट्रक्चर में देखा था सब्जेक्ट के बाद is R M, तो आपको अब नेगेटिव में क्या करना है, is R M के बाद नॉट लगाना है और बाकी सब कुछ सेम रहेगा। सेंटेंस देखेंगे अच्छे समझ में आएगा। मुझे धूप से एलर्जी नहीं है, I am not allergic to sunlight, I am not allergic to sunlight. उसे धूल से एलर्जी नहीं है, he is not allergic to dust, he is not allergic to dust. अब अगर हमें क्वेश्चन करना हो, पूछना हो कि क्या तुम्हें नींबू से एलर्जी है, क्या तुम्हें पानी से एलर्जी है, अगर ऐसा कुछ पूछना हो तो कैसे पूछेंगे। तो इसके लिए कोई और स्ट्रक्चर नहीं है, इसी का यूज़ कर सकते हैं। ये इंटेरोगेटिव प्रश्नवाचक है, तो आपको कुछ नहीं करना है। सब्जेक्ट से पहले आप is R M को लिखेंगे कैपिटल लेटर का यूज़ करके। तो is are am plus subject, फिर एलर्जिक टू और जो अदर वर्ड है वो सेम रहेगा। सेंटेंस देखिए, क्या तुम्हें नींबू से एलर्जी है? तो हम कहेंगे are you allergic to lemon, are you allergic to lemon. क्या उसे बर्फ से एलर्जी है? Is he, ही के साथ इसका यूज़ करना है, मैंने आपको भी बताया था। Is he allergic to ice, is he allergic to ice. अगर आपने पूरा वीडियो ध्यान से देखा है तो आपने इस स्ट्रक्चर को बहुत ध्यान से सीख लिया होगा। तो अब है बारी क्विज की, जिसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में करके अपने English को और इम्प्रूव कर पाएंगे। तो देखिए, पहला सेंटेंस है, क्या सुमित को ठंडे पानी से एलर्जी है? क्या सुमित को ठंडे पानी से एलर्जी है? सेकेंड सेंटेंस है, मुझे दूध से एलर्जी है, मुझे दूध से एलर्जी है। तो आप सभी इनको बनाइए और वीडियो कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, और ऐसे ही वीडियो आपको चाहिए ये भी आपको लिखना है। तो thank you so much.